कि रियालिटी पिच्चर बूक हां सिर्फ पांच मिनिट बचे हैं क्या वो इसे रोक पाएंगे हां नोबिता के पास बॉल है वो गोल की तरफ जा रहा है वो पूरी सीच से बढ़ रहा है ये गोल हां अरे नहीं हां अरे नहीं मॉम को तो ये बहुत पसंद था अब मैं क्या करूं अब मैं इसका क्या करूं अब मैं इसका क्या करूं हां इसे वहां चुपा देता हूं हां ये ठीक है अब इसे कोई नहीं ढून पाएगा तुम यहां क्या कर रहे हो हां नहीं कुछ भी तो नहीं मॉम अच्छा नोबिता कभी कभी खेलने से पहले अपना होमवक भी कर लिया करो समझ गये हां ठीक है नोबिता तुम्हें अपनी बॉल अंदर रखनी चाहिए हां आज तो बाल-बाल बच गया तुम क्या पढ़ रहे हो क्या ये ये है रियालिटी पिक्चर बुक रियालिटी पिक्चर बुक क्या मैं देखूँ हां अरे ये तो मीचां है डोडेदा हां तुमने सही कहा हा तो ये बुक मीचां के बारे में है अरे इस पिक्चर बुक में थो 2 ही पेज है क्यूँकि इस बुक में पिक्चा stellar करती है नोबिता क्या सच में अरे वाव पिक्चर चेंज हो गई ये पिक्चर बुक तो बहुत मज़ेदार है हाँ अरे क्या बात है हाँ अरे ये तो वही है ये हमेशा मीचान को परिशान करता है आज मैं इसे नहीं जोड़ने वाला ये क्या डोरे मौन तो बिना वज़े ही घबरा रहा है ये तो बस एक पिक्चर बुक है असलियत में थोड़े ही हो रहा है ये क्या वो तो पहुँच गया उसे छोड़ना मत डोरे मौन मैंने उसे भगा दिया नो पिता लेकिन तुम पिक्चर बुक में कैसे दिखाई दे रहे थे वो इसलिए क्यूंकि ये पिक्चर बुक बिल्कुल वहे दिखाती है जो सच में हो रहा होता है समझे क्या सच में तो जो कुछ हमने पिक्चर बुक में देखा वो मीचन के साथ हो रहा था इससे यूज कैसे करते हैं सबसे पहले ये डिसाइड करो कि तुम कौन सी पिक्चर बुक देखना चाहोगे कौन सी देखूं ये ठीक है पता था तुम यही चूज करोगे कैसे देखो ये तुम्हारे जैसे आलसी के लिए पिल्कुल साही बुक है नोबिता मॉम को इतनी मेहनत से सारा दिन काम करते हुए देखना तुम्हारे लिए एक अच्छा लेसन होगा मैंने ठीक कहा ना नोबिता हाँ ठीक है डो रेमॉन अब जल्दी से ये बताओ कि इससे यूज कैसे करना है ठीक है तुम्हें अभी बताता हूँ पहले तुम्हें पिच्चर बुक को मॉम की तरफ मोरना होगा उसके बाद स्विच को दबाओ और कुछ नहीं करना है हाँ अब कुछ नहीं करना हाँ ये बहुत आसान है ना अब मेरी बात ध्यान से सुनो ये पिच्चर बुक मॉम के बारे में है नोबिता मुझे दिखाओ हाँ तुमने सही कहा अब ज़रा मुझे भी देखने दो हाँ वो पुरानी मैगिजीन दिक अच्छी कर रही है तेखो मॉम कितनी मेहनुद करती है वो तुमसे बिलकुल अलग है नोबिता क्या वो कहा जा रही है हाँ बहा नहीं क्या हुआ अरे नहीं वो तो स्टोरेज शेड में जा रही है अब मेरा क्या होगा क्यों स्टोरेज शेड में क्या है हाँ कुछ भी नहीं तुमने फिर से कुछ छुपाया है, क्यू है ना? तुम्हें फिर से टेस्ट में जीरो मिला है ऐसा तो कुछ नहीं है डोरेमान पिच्चर चींज हो गई अरे नहीं, अब क्या होगा? वास का पता चल गया क्या वास? अब मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ नोबिता कभी कोई काम धंग से नहीं करता नोबिता मॉम वो भाग गया मैं देखती हूँ कि वो कब तक मुझसे भागता है अब की बार मैं उसे छोड़ने वाली नहीं हूँ डोरे मॉन समझ गए? अब मुझे उमीद नहीं है कि नोबिता कभी सुतरीगा अरे रियालिटी पिच्चर बुक कहा है? वो उसे ले गया, वो हमेशा यही करता है अच्छा हुआ, मैं ये बुक अपने साथ ले आया अब मैं कौन सी उस करूँ? हाँ, ये बुक ठीक रहेगी तुम्हारा घर गंदा हो गया है पी को, आज मैं से साथ कर देती हूँ वो रही शिजुका हाँ हाँ, फ्रेंड्स पिक्चर बुक को यूज़ करता हूँ अब मैं आराम से कहीं भी बैट कर इसे देख सकता हूँ अब इसके बाद मैं कौन सी बुक यूज़ करूँ? हाँ, हाँ अरे वाई, एक हेलिकॉप्टर ये बुक ठीक रहेगी हाँ कुछ मज़ा आया नोबिता मेरा हेलिकॉप्टर कैसा लगा? हेई नोबिता, जरूर तुम भी से ट्राइ करना चाहोगे लेकिन हम करने नहीं देंगे सुनो, मुझे इसे ट्राइ नहीं करना वो चला गया जाने दो बहुत हो गया जियान अब मेरा हेलिकॉप्टर वापस दे दो अभी नहीं सुनियो, मुझे अभी थोड़ी देर और चलाना है लेकिन तुम इसे काफी देर से उड़ा रहे हो जियान घबराओं मत, इसे कुछ नहीं होगा अरे? क्या बात है जियान? ये कंट्रोल नहीं हो रहा क्या? अरे नहीं, प्लीज कुछ करो जियान रिमोट काम नहीं कर रहा सुनियो अरे वो तो चला गया ये कहने से काम नहीं चलेगा जियान जाओ उसे ढूंड कर लाओ जानते हो मेरे डैड इसे कल ही खरीद कर लाए थे ये बहुत महँगा है अगर नहीं मिला तो तुम्हें इसके पैसे देने पड़ेंगे ये मेरी गलती नहीं है ये इस रिमोट की गलती है सुनियो तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान गलती तुम्हारी है क्या कहा तुमने क्या तुम भूल गए तुम किससे बात कर रहे हो सुनियो मैं सच कह रहा हूँ गलती तुम्हारी है क्योंकि तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान चुप हो जाओ ये सब इस रिमोट की वज़े से हुआ है ये खराब है पकड़ अपना रिमोट रुख जाओ तुम ऐसे नहीं जा सकते प्लीज रुख जाओ जियान उसे ढूड़ने में मुझे तुमारी मदद चाहिए जियान अगर वो नहीं मिला तो मॉम मुझे पर बहुत गुसा करेंगी अब मैं आराम से बैट कर पिक्चर बुक देख सकता हूँ पता नहीं शिजुका क्या कर रही होगी डोरेमॉन का ये ग्याजट तो कमाल का है हाँ वो क्या कर रही है शिजुका को इंसेक्ट पकरना तो पसा नहीं है फिर क्या बात हो सकती है समझ गया उसकी क्यानरी कहीं उड़ गई है पिको तुम कहां चले गई हो पिको वापस आजाओ पिको शिजुका देखो वो वहाँ पीड़ पर है उपर देखो शायद अब मुझे ही जाकर उसकी मदद करनी पड़ेगी मेरा हेलिकॉप्टर पता नहीं कहां चला गया अरे नोबिता हो सकता है नोबिता को कुछ पता हो पीछा करता हूँ पीको अभी तक तो मेरी पीको यहां से बहुत दूर चली गई होगी हाँ पीको सुनो पीको तुम बहुत अच्छी हो अब जल्दी से नीचे आ जाओ सुनो शिजुका हां नोबिता मेरी पीको वहाँ समझ गया मुझे अपना नेट दे दो हां मैंने पकर ली हां अरे भा नोबिता हां अरे सुनियों का हेलिकोप्टर थैंक्यू नोबिता तुम कितने अच्छे हो कोई बात नहीं हे नोबिता सुनो नोबिता क्या तुमने कहीं पर मेरा हेलिकोप्टर मैंने देखा है क्या कहा, सच में, वो कहा है, यह रहा सुनीओ, अरे यह तो मेरा हेलिकॉप्टर है, यह उपर पेड में अटका हुआ था सुनीओ, ठैंक यू नोबिता, यह हेलिकॉप्टर बहुत महंगा है, मुझे माफ कर दो नोबिता, मैं प्रॉमिस करता हूं, तुम्हें कभी परेशान नहीं करूगा कोई बात नहीं सुनियों मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा ह। पिल बारिष कर्व हो गई कि अब मैं चलती हो नौविता हां मैं भी भाइब लागन मिलते हैं अब मुझे भी अपनी घर जाना चाहिए कि शायद मॉम अब तक मुझसे नाराज होंगी दोरेमॉन अरे तुम सही टाइम पर आये हो अब जल्दी से मेरी मदद करो नोबिता हाँ हाँ मॉम कहा पर है वो अब थोड़ी देर पहले ही शॉपिंग करने गई है वोके लेकिन पता नहीं नोबिता मॉम अम्रेला लेकर गई है या नहीं हाँ उनके पास अम्रेला नहीं है हाँ नोबिता थो बहुत अच्छा है ओ नहीं काश यह बारश जल्दी से रुख जाए मॉम, हाँ, अच्छा हुआ तुम आ गए, ये लीजिए मॉम, थांकि बेटा, ये लो पकड़ो, आज आपने जो कपड़े धोई थे, मैंने और डोरे मॉन ने वो सारे अंदर रख दिये हैं मॉम, तुम दोनों मेरा कितना ध्यान रखते हो, मैं बहुत खुश हूँ, आप क्योंकि तुमने मुझे सब सच सच बताया है, जो तूट गया उसका तो कुछ हो नहीं सकता, और तुमने मुझसे मा की भी मांग ली है, तो अपने नाराज नहीं हूँ, अब तो तुम खुश होना नोबिता बेटा, हमें घर चलना चाहिए, मुझे डिनर भी बनाना है, एक बार की बात है जब एक शेर जंगल में सो रहा था, उस समय एक चूहा उसके शरीर में उच्छल कूट करने लगा अपने मनोरंजन के लिए, इससे शेर की नींग खराब हो गई और वो उट गया साथ में गुसा भी हो गया, वही फिर वो जैसे ही चूहे को खाने को हुआ तब चूहे ने उससे विनती करी कि उसे वो आजाद कर दे और वो उसे कसम देता है कि कभी यदि उसकी जरूरत पड़े तब वो जरूर से शेर की मदद के लिए आएगा। चूहे की इस साहसिकता को देखकर शेर बहुत हंसा और उसे जाने दिया। कुछ महीनों के बाद ए उसकी दहार बहुत दूर तक सुनाई देने लगी। वही पास के रास्ते से चूहा गुजर रहा था और जब उसने शेर की दहार सुनी तब उसे आभास हुआ कि शेर तक्लीफ में है। जैसे ही चूहा शेर के पास पहुँचा वो तुरंत अपनी पैनी दातों से जाल को कु एगे